असलाम अलेकुम हबीबी, चाहे आप सयद हो, शेक हो, पिमन हो या पठान, सब के लिए 1% पिमन प्लान, फिर चाहे आप बुजर्ग हो या जवान, सब के लिए 1% पिमन प्लान, 0% rate of interest के साथ, ज्यादा जनगरी के लिए इस नंबर पे संपर करें, रेडी? आप सब करो, लेकिन किस पर ऐलिगेशन मत करो इस नंबर दिलिन क्यों हो रहा है, वभलो भाई, आप TNC का लिए 1% पिटर रहे हैं, क्या आपनी बात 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 पर यह रखना चाहते हैं, चाहता हूं में, क्या एक तो आप मान लो, क्या आप मुम्रा में बोल देते हो, कि मुम्रा विकास नहीं हुआ, मुम्रा में इसके बात कोई एलेकिशन लगा देते हो आवार्स हमने लाया है, आप फहले बहुत कि अपना लो, यह रहा है का मुम्रा में विकास वह रखने है तो आवट और सबने लाया है, ऐस नहीं है, इठाने मान अगर पालिका ने लाई है, नगर सोग क्या वजा नहीं हुआ तो इ बात रहें बुद्य की में बात एब को क्लिएर करना चाहता हूं कि जो प्र पेडिशन हुआ है पेडिशन पर नहीं को प्र कर देशनर चल रहा है इसके ऑपर इंकारी वाइटी है कि अंदर को वकील और मेरे काथ जेजर होस्पिटल ने उन्हें का है कि यह तुम हमको इंकारी करके बताना पड़ेगा उसका पीज जो है उठाने मानगर पाली का उसको पैसा है तहने मानगर पाली का देगी तिकना वर्किंग कर रहा है उसमें क्या-काफ है सब्सक्राइब करके हमको बताए कोई कितना फंड आया कितने मालेका था क्या था इस पर कोई चीज पर कोई और ने दिया इस पर इनकार एक बैटी है यह होस्पिटल किसने वर्ट पर चांग रहा है इस पर ऐलिगेशन आवार्ट सब्सक्राइब गलत बात है लोगों को पर चालो लेगी तर्चों मुम्रा मार्केट में एक होस्पिटल साथ दर्वस्पिटी में होगों को बहुत जरूर्वर किसा है कि आपको आपको बता दू क्या ठाने मानगर पालिका की रेविन्यू और बहुत हस्ता हाले पिछले कुछ तीन-चार सालों में पैसे के चिवाजी ऑस्पिडल भी इतने प्रॉब्लम से चलवा है वही बेस्पे ठाने मानगर पालिका में भी हलात बहुत कम है स्टाफ की कमी होने कि ना से इतनी इत्मांग करने के बावज़ूर भी हास्पिडल फूल फ्लैश पे चाल रहा है अभी टेंडर हुआ है साथ तरीकों पूरी के पूरी आके उसमें होस्पिटल में भरकी वह है मगर प्रॉसेस में होने के इसलिए वह रुकी पढ़ी है जैसा टेंडर प्रॉसेस हो गया एक महने के अंतर जैसा प्लेट फाइल ऑक की होजाईगी जैसा टेंडर जो फ्लेश में चलू परेगा वो जितनी मशिन है और आप तो तो आप क्या बताने चाहिए इसमें प्रेस कॉन्फरेस्स में ने देखी हनीफ कंदर साब को अब आटिया एक्टिवेस्ट है उन्होंने एक PIL फाइल करिये एक संस्था के थुरू तो यह पब्लिक इंट्रेस्स लिटिगेशन है कि यह हॉस्पडल इतने टाइम से चालू नहीं हुआ है या इस पर जो भी धपले वगएरा हुए होंगे इसे जिनका वो एलिगेशन है वो लेके वो कोर्ट में गए उन लोग कुछ भी नहीं है जीरो है कैसा रहता है PIL में को इसको बोल दिया जाता है कि हमें आपकी डिसाइट कर रहे हैं आपकी डिसाइट कर देनी है जरूँए है दो तिन अलग-अलग पेटिशन कोट को इतना टाइम नहीं है तो एक जो पेटिशन परफेक्टली चल रही थी इनकी उस पर जबरदस्ती क्रेडिट लेने के चक् तो ये प्याल की वह दो थोड़ा प्रेशर भी पड़ा है और काम अच्छे से हो भी रहा है और लग-बग काम हो गए है और प्याल में ऐसा है कि एफिडेट जो टीएमसी ने फॉयल किया है ये हमारा होस्पिटल वॉर्किंग है फुल फ्लेज में नहीं लेकिन वर्किंग है जितना हम लोग कर सकते हैं maximum लोगों को medical support देने का वो TMC कर रही है लेकिन इसके विप्रीत यहां पर जो petitioner है उनका कहना है कि अभी तक hospital चालू नहीं हुआ है तो hospital चालू हुआ है या नहीं हुआ है इसके लिए court ने court commissioner appoint किया है हमारे उपर कोई hospital के उपर कोई inquiry नहीं है ये court commissioner appoint किया जाता है कि हलक नामे पे क्या जो दिया गया है दोनों party दोरा इसमें सच क्या है तो उसकी report तीन लोगों की ये committee है एक उसमें जेजे hospital के doctor है और जैसा कि बबलू भाई ने बताया लोग है वो लोग आके अपनी report देंगे और वो आके process चलेगा और टीमसी को separately भी फाइल करने बोला है कि आप ये full flag में hospital कब चालो करेंगे तो अवर्स अपने full direction दे के रखा ये लोग को जल्द से जल्द hospital चालो करो कि अगर किसी ने काम नहीं किया है तो आप किस तरह से allegation लगा सकते है उस पर कि इसकी वज़े से हो रहा है मैंने press conference देखा आप ITI activist है आप को ITI की बात करने चीज़ी आप के कोट की बात करने चीज़ी हम लोग इसलिए आजाए बाइट देने के लिए मन्पा ने एक हलफ नामा दिया है कि हमने hospital को working किया है जितनी उसकी capacity हो सकती है machinery is are there machinery वहाँ पर है लेकिन full fledge में चालू होने की वज़े से नहीं डॉक्टर वगेरा सब appoint करना पड़ता है दुबारा हलफ नामा देना है दुबारा हलफ नामा देना है कि यह आप full fledge में कब चालू करेंगे आप order पढ़िए मैं आपको order को पी supply करता है आप order पढ़िए दूसरा हलफ नामा मादा है एक machine deal बताया गया कि hospital में machine deal लग चुकी है तो दूसरा हलफ नामा दिये पूरा पढ़िए उन्होंने हलफ नामे दियेंगे लेकिन आप प्रेजेंट जो order आया जिस पे उन्होंने बाइट दिया है उस पर हमारा reaction है तो दूसरा हलफ नामा देने के लिए बोलाए कि फुल फ्लेज में hospital कब चालूएगा और उनकी watch है फूल hospital पे कि जल्द से जल्द चालू करना इसको इतने साल हो गया आप बुलना है कि जल्द की वाजश है तो इतना बड़ा कोई पिछले 10 साल में इन्होंने लाया और सबने लाया है अगर वह नहीं चाहते तो नहीं आता उन्होंने उम्रा के लिए लाया है पूरे थाना में दूसरा स्टेडियम बता रही है दादा जी कोड़ें में हमारे बच्चे आज तक नहीं गए होंगे खेलने के लिए तो यहां में कहां जा रहे है जा रहे ना जा रहे है आप मेरी बात पूरी तो सुन दिजिए आप बच्चों को खेलने के लिए जगा नहीं है तो अगर वहां पर बुटी मुट भी है खेलगा तो उस टाइम पर बच्चों को खेलने दे लिए आपका जो सवाल है उससे मेरा कंसर्ट नहीं है मैं कंसर्ट हॉस्पिटल के मुद्धे पर लेकि आभी बैठा हूं आपके पास मैं उसके डेटा लूगा तो आपसे बता लूगा आप चीज़े बताया मैंने क्या बोला आप आप कोर्ट जाओ आप सब चीज करो लेकिन किस पर करो अगर अगर करेंगे तो उसको प्रूफ करो अब आज ऑ बाज और सटेडियम पर बाइट बाइट पर फिर फिर पर सो मेरा जवाब ले लो अब ठीक है तो इतना असान नहीं है बोलना बोल लो आप कुछ टेंशन नहीं अवर सब काम करते हैं